आज की वीडियो में बात है State Bank of India की तीन ऐसी Debit card के बारे में जो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। अगर हम ध्यान में रखें international यूज, अगर हम ध्यान में रखें domestic यूज, या फिर अगर हम ध्यान में रखें वर्चुअल यूज जैसे कि ऑनलाइन बैंकिंग हो या फिर लॉन्च बेनिफिट्स हो, तो इन सभी बेनिफिट्स को अगर हम ध्यान में रखते हैं, इन सभी यूजेस को अगर हम ध्यान में रखते हैं, तो ये तीन Debit card ऐसे हैं जो मेरे हिसाब से State Bank of India की जो Debit card है उन सभी में से सबसे हटकर है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki BaAtEiN में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। State Bank of India की अगर हम domestic Debit card की बातें करें तो सबसे बेस्ट domestic यूजेस के लिए जो SBI में अभी Debit card मिल रही है वो है SBI global international debit card. अब ये जो SBI global international debit card है कुछ इस तरह से दिखाई देती है। तीन वेरिएंट्स में हमें मिल जाते हैं। वीज़ा वेरिएंट में भी मिल जाती है, अगर हम चाहें तो रुपे वेरिएंट में भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर हम चाहें तो मास्टर कार्ड वेरिएंट में भी अप्लाई कर सकते हैं। डेली कैश विड्रॉल लिमिट रखी गई है मिनिमम सौ रुपये और मैक्सिमम चालीस हज़ार रुपये, मतलब हम चालीस हज़ार रुपये तक maximum S B I global international debit card का इस्तेमाल करके किसी भी ATM से पैसे निकाल सकते हैं एक दिन में। अब ये जो S B I global international debit card है इसका इस्तेमाल करके हम cash deposit मशीन में पैसे deposit भी कर सकते हैं और डेली लिमिट रखी गई है इसकी मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये। S B I global international debit card का इस्तेमाल हम ई कॉमर्स के लिए भी कर सकते हैं या फिर डेली पॉइंट ऑफ सेल यानी कि POS मशीन में भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो मैक्सिमम लिमिट रखी गई है एक दिन की वो रखी गई है पचहत्तर हज़ार रुपये। अब ये जो S B I global international debit card है इसकी इशुएंस चार्जेस एक भी रुपये नहीं है, लेकिन एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस रखा गया है एक सौ पच्चीस रुपये प्लस जी एस टी। और कार्ड अगर गुम हो जाती है या फिर किसी कारणवश हमें ये जो S B I global international debit card है इसको रिप्लेस करना पड़ता है तो रिप्लेसमेंट चार्जेस रखी गई है तीन सौ रुपये प्लस जी एस टी। अब ये जो S B I global international debit card है इसका इस्तेमाल हम international यूजेस के लिए भी कर सकते हैं और इसके लिए अगर हम international यूजेस करते हैं तो डेली कैश लिमिट रखी गई है चालीस हज़ार रुपये। ये कंट्री टू कंट्री वेरी करती है, लेकिन जो मैक्सिमम लिमिट है वो है चालीस हज़ार रुपये। और POS यानी या फिर online transaction की अगर हम बातें करें तो वो यहाँ पर रखी गई है पचहत्तर हज़ार रुपये international यूजेस के लिए। अब जो अगर हम फुल्ली international यूजेस के लिए अगर हम किसी Debit card का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो SBI की सबसे बेस्ट Debit card है S B I platinum international debit card. ये एक ऐसी कार्ड है जो कुछ इस तरह से दिखाई देती है। इसके भी तीन वेरिएंट्स है, वीज़ा वेरिएंट, रुपे वेरिएंट या फिर मास्टर कार्ड वेरिएंट। अब S B I platinum debit card का इस्तेमाल करके हम डेली ATM से चाहे तो मिनिमम सौ रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपये तक निकाल सकते हैं पैसे। अब इसका इस्तेमाल करके भी हम cash deposit मशीन में पैसे deposit कर सकते हैं और जो मैक्सिमम लिमिट रखी गई है वो रखी गई है दो लाख रुपये, लेकिन पचास हज़ार से ऊपर पेन की ज़रूरत पड़ सकती है।
अब S B I platinum international debit card की जो पॉइंट ऑफ सेल या फिर ई कॉमर्स लिमिट रखी गई है वो मैक्सिमम दो लाख रुपए तक रखी गई है। इशुएंस चार्जेस इस ये जो ये S B I platinum international debit card है उसकी रखी गई है तीन सौ रुपये plus G S T, annual maintenance charges है ढाई सौ रुपये प्लस जी एस टी और अगर कार्ड गुम हो जाती है या फिर रिप्लेस करना पड़ता है तो तीन सौ रुपये प्लस जी एस टी हमें पे करना पड़ेगा। अब ये जो S B I platinum international debit card है इसकी एलिजिबिलिटी उन्हीं customers के लिए है जो अपने अकाउंट में क्वार्टरली एवरेज बैलेंस एक लाख या फिर उससे ऊपर रखते हैं। अगर आपकी क्वार्टरली एवरेज बैलेंस इससे नीचे है तो S B I platinum debit card को आप इशू नहीं कर सकते, आप अप्लाई नहीं कर सकते। अब ये जो S B I platinum international debit card है इसकी अगेंस्ट में हमें कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस भी मिल जाती है। अब ये एक ऐसी कार्ड है जिसका इस्तेमाल इंटरनेशनली हम यूज़ कर सकते हैं, पूरी अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इस कार्ड को बनाया ही गया है इंटरनेशनल यूजेस के लिए। अब इंटरनेशनल यूजेस की भी अगर हम बातें करें तो डेली कैश लिमिट रखी गई है, कंट्री टू कंट्री वेरी करती है, लेकिन जो मैक्सिमम कैश लिमिट रखी गई है वो रखी गई है एक लाख रुपए। जिस कंट्री में हम इस्तेमाल करेंगे उस कंट्री की जो करेंसी है उस करेंसी की जो वैल्यू होती है तो उस वैल्यू की एक लाख रुपए तक हम पैसे डेली कैश लिमिट या उस कंट्री में इस्तेमाल कर सकते हैं S B I platinum international debit card का इस्तेमाल करके। अब पोस्ट लिमिट भी यहाँ पर रखी गई है दो लाख रुपए, मतलब अगर हम चाहें तो अपनी इंटरनेशनल जो ये प्लेटिनम international debit card है उसका इस्तेमाल करके हम किसी भी फॉरेन कंट्री में स्वैप करके पैसे अपने जो transaction है उसको फुलफिल कर सकते हैं और जो इसकी लिमिट रखी गई है वो रखी गई है दो लाख रुपए। अब बातें कर लेते हैं एक ऐसी कार्ड के बारे में जो सिर्फ बनाया ही गया है ऑनलाइन transaction के लिए और इस कार्ड का नाम है S B I virtual debit card. S B I virtual debit card कुछ इस तरह से दिखाई देती है। ये एक ऐसी कार्ड है जो आपके हाथ में तो नहीं आएगी लेकिन वर्चुअली कुछ इस तरह से ये कार्ड दिखाई देगी। अब इसके भी तीन वेरिएंट्स है, वीज़ा, रुपे या फिर मास्टर कार्ड वेरिएंट। अब ये जो virtual debit card है ये virtual debit card एक प्रकार के Debit card है, लेकिन ये एक ऐसी Debit card है जो फिजिकल फॉर्म में हमें नहीं मिलती है और इसको हम जनरेट कर सकते हैं SBI की जो मोबाइल ऐप है यूनो उसके थ्रू। अब ये जो ये जो S B I virtual debit card है इसकी इशुएंस क्राइटेरिया कुछ अलग अलग है। ये normal saving bank account holder को मिल जाती है, लेकिन अगर आपकी एक ऐसी अकाउंट है, जनधन अकाउंट है, यानी कि नॉन फाइनेंशियल इंक्लूजन वाली अकाउंट है, तो वहाँ पर S B I virtual debit card नहीं मिलेगी। तो virtual debit card सिर्फ उन्हीं customers को दिया जाएगा जिनके saving account, normal saving account वो बैंक में मेंटेन कर रहे हैं। डेली कैश लिमिट यहाँ पर कुछ भी नहीं है क्योंकि ये एक ऐसी कार्ड है जिसको तो फिजिकली नहीं मिलता है, तो ATM में जाकर हम इससे पैसे नहीं निकाल सकते। Contact limit for tokenise payment रखा गया है पाँच हज़ार रुपये पर transaction और ये जो टोकनाइज पेमेंट है ये नीचे आपको पता चल जाएगा क्या है। डेली परचेज ई कॉम में हम कर सकते हैं पचास हज़ार रुपये, वैलिडिटी इस कार्ड की पाँच सालों की है। और अगर हम यूजेस की बातें करें तो इससे हम ई कॉम मतलब यानी कि ऑनलाइन transaction के लिए यूज़ कर सकते हैं। कॉन्टैक्टलेस transaction यानी कि एक ऐसी transaction जो, जो सिर्फ हम गूगल पे या फिर सैमसंग पे की तरह कर सकते हैं और इसे ही कहा जाता है टोकेनाइज्ड पेमेंट transaction. अब issuance charges virtual debit card की कुछ भी नहीं रखी गई है और एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी कुछ भी नहीं रखी। मतलब ये एक ऐसी कार्ड है जो completely State Bank of India free अपने customers को प्रोवाइड कर रही है।
तो देखा ना आपने, ये जो तीन Debit card होते हैं State Bank of India के, ये सभी बेसिक कामों के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक है। अगर आप domestic यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी, अगर आप international यूज करना चाहते हैं, लाउंज बेनिफिट्स को अवेल करना चाहते हैं तो उसके लिए भी, और अगर आप वर्चुअल यूज यानी कि अगर आप ऑनलाइन परचेजिंग या फिर ऑनलाइन बिजनेस के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए भी। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.